Hi guys, welcome to the code behavior. So uh, today we are going to talk about a problem that occurs mostly when we trying to access a third party website data. So uh, इस केस में मैं मेरे साथ क्या हो रहा है कि मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ Angular as a front end and Laravel as a back end. So let's see the code where we get errors. So ये हो गया हमारा Angular as a front end. यहाँ पे मैंने क्या किया है, ये हमारा सर्विस है, ठीक है, user data dot service dot T S. यहाँ पे हमने एक फंक्शन बनाया है और इस फंक्शन में हम क्या कर रहे हैं, एच टी टी पी रिक्वेस्ट कर रहे हैं विद द गेट मेथड। और यहाँ पे हमने एक ए पी आई कॉल कराया है जो कि एक लारावेल की ए पी आई है। ये है ए पी आई का यू आर एल, ठीक है। तो जब भी हम, अब लारावेल क्या हो गया, एक थर्ड पार्टी हो गया, ठीक है, ये हो गया एक फ्रंट एंड और वो हो गया एक बैक एंड हो गया। तो इस केस में क्या होता है, जब भी हम किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट डेटा को हम एक्सेस करते हैं तो उस केस में हमें एक एरर अकर होता है और वो एरर इस टाइप का होता है, ठीक है। क्या है, एक्सेस टू, ठीक है, एरर है यहाँ पे access to X M L H T T P request at this U R L from origin. Origin हम कहाँ से कर रहे हैं access, local host colon four two double zero, port क्या है four two double zero, has been blocked by CORS policy, uh, no access control origin header is present on the requested resource, ठीक है। जिस रिसोर्स को हमने रिक्वेस्ट किया है वहाँ पे कोई भी Access-Control-Allow-Origin जैसा हेडर कोई भी वहाँ पे एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। सो, इस केस में हम क्या करते, क्या होता है, हमें एक एरर मिलता है। सो, इस एरर को हम कैसे रिजॉल्व करते हैं वो हम देखते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले हमें देखना है कि यहाँ पे क्या है, CORS पॉलिसी। CORS पॉलिसी होता क्या है उसके बारे में हम देखते हैं। What is CORS? CORS stand for cross origin resource sharing. तो क्या होता है, हम क्या करते हैं, अक्रॉस द ओरिजिन हम क्या करते हैं, जो रिसोर्सेज है उसको हम शेयर करते हैं, ठीक है। तो it allows you to make request from one website to another website in the browser which is normally prohibited by the another browser policy called the same origin policy SOAP, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है, ये, ये क्या होता है, प्रोहिबिटेड होता है। मतलब क्या होता है, इसको हम एक्सेस नहीं कर सकते हैं किसी भी क्रॉस ओरिजिन में, ठीक है, अनदर वेबसाइट के डेटा को। तो उस केस में क्या होता है, हमें कुछ हेडर्स डिफाइन करने होते हैं, आ, जैसे किससे related, Access-Control-Allow-Origin, ठीक है। तो जो हम क्या करते हैं, जो कंट्रोल्स है मतलब उसका हम क्या करते हैं, एक्सेस प्रोवाइड करते हैं किसी भी ओरिजिन को, ठीक है। तो उसके लिए क्या कोड होता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे।
टू रिमूव CORS एरर्स हमें ये तीन लाइन के कोड जो है ये हमें पुट करने होते हैं स्टार्टिंग ऑफ द फ्रेमवर्क, ठीक है। फ्रेमवर्क के किसी ऐसे पेज पे जो कि इनिशियल इनिशलाइज हो रहा हो इस, जैसे ही फ्रेमवर्क रन कर रहा हो, ठीक है। तो वहाँ पे हमें हेडर पहला Access-Control-Allow-Origin स्टार हमने लगाया है, मतलब कोई भी यूआरएल, मतलब क्या होता है कि जो भी हम कोई वेब एपीआई बनाते हैं, ठीक है, तो एपीआई के लिए क्या होता है कि कई कोई भी मतलब हम डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स को हम एक्सेस दे सकते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे क्या लिखा है, स्टार, ठीक है। अगर किसी को आपको लिमिटेड है कि जैसे हमें यहाँ पे किसको एक्सेस देना है, लोकल होस्ट 4200 को एक्सेस देना है यहाँ पे, ठीक है, इस, इस ओरिजिन को एक्सेस देना है, तो आप यहाँ पे उस साइट का पर्टिकुलर यहाँ पे नाम लिख सकते हो, या और क्या कर सकते हो, कॉमा सेपरेटेड करके मल्टीपल वेबसाइट्स का नाम लिख सकते हो, या फिर आप स्टार लगा के यहाँ पे किसी भी वेबसाइट को इस एपीआई का एक्सेस दे रहे हैं हम, ठीक है। फिर यहाँ पे है कि एक्सेस कंट्रोल अलाउ मेथड्स, मतलब किस किस मेथड को हम यहाँ पे अलाउ करना चाह रहे हैं, और ये हेडर्स, हेडर्स में क्या है कि कंटेंट टाइप, ये चीज़ें डिफाइंस होती हैं। तो इसको हम क्या करते हैं, अभी हमें एरर मिल रहा है जब भी हम इसे एक्सेस करना चाह रहे हैं, ठीक है, हम यहाँ से एक्सेस कर रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है, एरर। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा ये डेटा है हेडर्स का, हेडर्स का जो कोड है, इसको हम कहाँ पुट करते हैं, जहाँ पे आपका एपीआई क्रिएट है, ये हम लारावेल में आ गए, ठीक है। लारावेल में आपको कहाँ जाना है, ये है आपका बूट स्ट्रैप, और बूट स्ट्रैप के अंदर app dot P H P, ठीक है। ये आ, आपको मैं दिखाता हूँ, ये है बूट स्ट्रैप, और बूट स्ट्रैप के अंदर क्या है, ये app dot P H P है, ठीक है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये यहाँ पे पहले से मैंने लिखा हुआ है, इसको हम क्या करते हैं, अनकमेंटेड कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या हो गया कि जो एक्सेस कंट्रोल अलाउ ओरिजिन है उसका हमने ओरिजिन, मेथड्स और हेडर तीनों लाइन के कोड लिख दिए हैं। अगर हम इसके बाद इसको रन करते हैं तो हमें क्या होगा, हम देखते हैं एरर रिमूव होता है कि नहीं। तो जैसे हमने रन किया हमें एरर रिमूव हो गया और जो डेटा उस एपीआई से आना चाहिए वो डेटा यहाँ पे हमें मिल गया। सो गाइज, इस टाइप के एरर्स को हम क्या करते हैं, एक अलाउ ओरिजिन के लिए हेडर्स का कोड हम वहाँ पे अटैच कर देते हैं, जिससे यहाँ पे ये एरर रिमूव हो जाता है। So guys, hope you understand it well and uh, please like and subscribe the channel for more related videos. Thank you.